नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Acharya jagendra Mishra. दोस्तों, 21 जून को साल 2020 का प्रथम सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है, जो आषाढ़ महीने के अमावस्या को रहेगा। इस ग्रहण के दौरान बहुत सारी घटनाएँ होंगे। छह ग्रह भी वक्री अवस्था में रहेंगे। वहीं ये भयंकर सूर्य ग्रहण रहने वाला है, क्योंकि ये काफ़ी लंबा सूर्य ग्रहण रहने वाला है। आपको बताना चाहेंगे कि 21 जून को पड़ने वाला सूर्य ग्रहण सभी राशियों पर अलग-अलग प्रभाव डालने वाला है, परंतु सभी राशियों में ये चार राशियां ऐसी हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा भाग्यशाली हैं। उनको करोड़ों का धन मिलने वाला है, वे मालामाल होने वाली हैं। दोस्तों, इस ग्रहण के प्रभाव से देश में यानी काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। कई प्रकार के आपको आपदाएं देखने को मिलेंगे, जैसे तूफान, भूकंप जैसे प्राकृतिक आपदाएं हो सकती है। दोस्तों, 21 जून को पड़ने वाला सूर्य ग्रहण, इसका सही समय और सूतक काल, इसके अलावा कौन-कौन सी राशियां भाग्यशाली रहेंगी और किस प्रकार का प्रभाव सभी राशियों पर पड़ेगा, इनके बारे में हम बताएंगे आपको सारी जानकारी। इसके साथ ही ये भारत के कौन से हिस्से में दिखाई देगा और किस-किस देशों में भी दिखाई देगा, ग्रहण काल का सूतक काल का समय और ग्रहण काल में बरती जाने वाली सावधानियां, उन महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में आपको बताएंगे। इसके साथ ही उन सभी शुभ कार्यों के बारे में भी बताएंगे, क्योंकि ग्रहण काल के दौरान आपको क्या करना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको निश्चित तौर पर इसका शुभ परिणाम मिलेगा और आप अपने जीवन में चल रही किसी भी प्रकार की कोई समस्याएं हैं उनसे छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, 21 जून को लगने वाला साल 2020 का पहला सूर्य ग्रहण, जो कि आषाढ़ मास की अमावस्या तिथि को रहेगा। आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। आपसे विनम्र निवेदन है कि उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें और अगर हो सके तो वीडियो को शेयर भी अवश्य कर दें। दोस्तों, यह सूर्य ग्रहण भारत में भी दिखाई देगा, इसके लिए इसका बुरा प्रभाव देखने को मिलेगा। दोस्तों, आपको बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस चंद्र ग्रहण का और सूर्य ग्रहण का यानी कि दोनों का सूतक मान्य होगा। इस सूर्य ग्रहण का अशुभ असर चार राशियों पर देखने को मिलेगा, यानी कि वहीं शुभ राशियां चार राशियां रहेंगी। आपको बताना चाहेंगे कि 21 जून को पड़ने वाला सूर्य ग्रहण साल 2020 का असर भारत सहित नेपाल, पाकिस्तान, सऊदी अरब और अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, अटलांटिक और ये आपके दक्षिण एशिया और यानी कि जितने भी एशिया द्वीप में देश हैं और दोस्तों साउथ अफ्रीका जैसे देशों में भी देखा जा सकता है। दोस्तों, इस ग्रहण के बारे में अशुभ और शुभ दोनों परिणाम मिलेंगे। अब बात करें सूतक काल की, तो ग्रहण काल सुबह दस बजकर तीस मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर पाँच मिनट तक रहेगा, यानी कि यह सुबह दस बजकर इकतीस मिनट से प्रारंभ होगा, जो दोपहर के दो बजकर पाँच मिनट तक रहेगा, जिसका सूतक काल बीस जून को रात में से ही दस बजकर बीस मिनट से प्रारंभ होगा। सूतक काल में यानी कि बालक एवं रोगी को छोड़कर अन्य किसी को भी भोजन नहीं करना चाहिए। इस दौरान खान पीन के पदार्थों में तुलसी दल रखनी चाहिए। सूतक काल के दौरान आप किसी भी प्रकार का चाकू, सुई, सब्जी, फल आदि काटना वर्जित है। गर्भवती महिलाओं को बाहर नहीं निकलना चाहिए। ग्रहण काल में सोना और भोजन दोनों नहीं करना चाहिए, ना तो सोना चाहिए और ना ही भोजन करना चाहिए। दोस्तों, ग्रहण काल में काफ़ी महत्वपूर्ण सावधानियां बरतनी चाहिए जब खास तौर पर कोई भी ग्रहण का सूतक काल लगता है। दोस्तों, साल 2020 का पहला सूर्य ग्रहण लग रहा है और इस सूर्य ग्रहण का आपका सूतक काल भी लगेगा, जिसका असर सभी राशियों पर देखा जा सकता है। दोस्तों, ग्रहण काल के समय जरूरतमंद लोगों को दान करना शुभ माना जाता है। सूतक काल में कोई भी शुभ काम नहीं करना चाहिए और ग्रंथों के अनुसार सूतक काल में पूजा पाठ और देवी देवताओं के मूर्ति को छूना भी वर्जित है, यानी नहीं छूना चाहिए। इस दौरान कोई भी शुभ काम करना अशुभ माना जाता है। सूर्य ग्रहण के दौरान अशुभ प्रभाव से बचने के लिए आपको अपने जीवन में महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना चाहिए। इस दौरान अनाज का दान करें एवं ग्रहण से पहले तुलसी के पत्ते का सेवन भी कर लेना चाहिए। दोस्तों, साल 2020 में लगने वाला यह सूर्य ग्रहण आपके इफेक्ट भी आपको डालने वाला है और यह आपके जीवन में पैसे से जुड़े, धन से जुड़े कई समस्याएं जो आपको छुटकारा दिलाने वाला है। परंतु यह सूर्य ग्रहण हमारे देश के लिए भी काफ़ी अच्छा नहीं है। यह सूर्य ग्रहण कई प्रकार के अशुभ प्रभाव को इकट्ठा कर रहा है, वहीं कई प्रकार की मुसीबतों को भी ला रहा है ये हमारे देश में। दोस्तों, चलिए अब हम जान लेते हैं एक एक करके सभी राशियों का हाल, जो कि यह यानी कि आपके भाग्यशाली राशियां वो कौन सी हैं तथा वह कौन सी भाग्यशाली राशियां हैं जो कि आपको इस सूर्य ग्रहण के दौरान आपको सावधानी बरतनी है और आपको मालामाल भी कर रही हैं। तो दोस्तों, सूर्य ग्रहण में सबसे पहली राशि मेष राशि वाले जातकों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है। मेष राशि वाले जातकों को यह सूर्य ग्रहण काफ़ी शुभ परिणाम प्राप्त होगा। सूर्य आपके धन के आय को बढ़ा सकता है। सूर्य ग्रहण के प्रभाव से आपके नए अवसर आपको मिलेंगे और किसी जॉब के लिए किए गए प्रयास मेष राशि वाले जातकों को सफलता दिला सकती है। मेष राशि वाले जातक यानी कि सामाजिक स्थिति इनकी मजबूत होगी, लोगों में लोकप्रियता बढ़ेगी, आपके प्रति आपको उल्लास खुशियाँ भी प्राप्ति होंगी। दोस्तों, अगली जो शुभ राशि है वो है कुंभ राशि। जी हाँ दोस्तों, कुंभ राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि अगर आप निवेश करने की सोच रहे हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा सफलता मिल सकती है। आपको धन दौलत की प्राप्ति होगी। आपको कई प्रकार के शुभ कार्य करने का कोशिश कर सकते हैं। आपकी कोशिशें रंग ला सकेगी। आपको अपने कार्य क्षेत्र में, कार्यस्थल में नई जिम्मेदारियाँ भी मिल सकती है। आपकी प्रशंसा होगी। आप अपने पुराने मित्र से फिर से मेल मिलाप कर सकते हैं। आप अपने आप को स्थापित करने में सफल रहेंगे। अगली राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातकों को बैंक से लोन मिल सकता है और आप अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने की कोशिश करें। अचानक से आपके नए स्रोत सामने आ सकते हैं, यानी धन के स्रोत आपके नए नए बन सकते हैं। जमीन जायदाद के मामलों में फैसला आपके पक्ष में होगा। आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत रहने वाली है। राजनीतिक से जुड़े लोगों का पराक्रम बढ़ेगा। दोस्तों, अगली राशि जो है वो है कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातकों के खर्चों में थोड़ी सी कमी हो सकती है और पैसों की ज़रूरतें भी पड़ सकती है। आपको अचानक से कहीं से धन का लाभ भी हो सकता है, जो कि आपको आपकी आर्थिक स्थितियों को सुधारने में काफ़ी अहम रहेगा। कन्या राशि वाले जातकों, आप अपने जीवन में सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। कन्या राशि वाले जातकों के प्रेम संबंधों में काफ़ी मधुरता बनी रहेगी इस ग्रहण के दौरान। कार्यस्थल पर चल रहे वाद विवाद खत्म होंगे और आपके लिए यह सूर्य ग्रहण का प्रभाव काफ़ी शुभ साबित होगा। आपका आने वाला समय कन्या राशि वालों आपके लिए नए अवसरों को लेकर आ रहा है। आपका अपने स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सा सजग रहने की आवश्यकता है और यानी कि कमर के ऊपर स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएँ हो सकती है। कन्या राशि वालों, पिता का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। कुल मिलाकर आपके लिए यह समय शुभ परिणाम दायक कहा जा सकता है। अगली जो राशि है वो है सिंह राशि। जी हाँ दोस्तों, सिंह राशि वाले जातकों को इस सूर्य इस सूर्य ग्रहण के दौरान सावधान रहने की जरूरत रहेगी। सिंह राशि वाले जातकों को धन की हानि हो सकती है, सोच विचार कर ही पैसा लगाएँ और किसी यानी कि आपके खास आदमी से मनमुटाव हो सकता है, आपके रिश्ते टूट सकते हैं। परिवार के लोगों पर भी ध्यान आपका बढ़ सकता है। परिवार में जिम्मेदारियां बढ़ सकती है, लेकिन सोच समझकर प्रयास करें और आगे बढ़ने की कोशिश करें। सूर्य ग्रहण का प्रभाव आपके वित्तीय स्थिति पर रहेगा। तो सिंह राशि वालों, आपको सावधान रहने की आवश्यकता है, जो कि आपकी आर्थिक स्थिति को सुधारने में सहायता करेगा। आपको किसी भी प्रकार का बदलाव या फिर किसी भी प्रकार का दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, इस समय आप खुद ही सावधानियों को संभाल, यानी अगर सावधानियों से बचना है आपको तो अपनी वाणी पर नियंत्रण करना है। दोस्तों, अगली राशि है मीन राशि।
मीन राशि वाले जातकों का प्रभाव यह सूर्य ग्रहण काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मीन राशि पर संतान, संवाद और पराक्रम पर बढ़ेगा, चूँकि यह प्रभाव ज़्यादा रहेगा। संतान पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। यह ग्रहण आपके लिए शुभ रहेगा। आपका ध्यान पूजा पाठ में ज़्यादा लगेगा। आपको इसमें अपने वरिष्ठ अधिकारी या जिन लोगों से प्रोफेशनल संबंध है उनके साथ संवाद बनाए रखने में आपकी भलाई है। यहाँ पर आपको काम आ सकता है और आपकी ज़िम्मेदारी भी बनती है ताकि आपके काम बनते जाएं। दोस्तों, मीन राशि वाले जातकों अनेक प्रकार के सुख सुविधाओं के साथ साथ धन ऐश्वर्य, धन दौलत में भी वृद्धि होती नजर आएगी। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। दोस्तों, साल 2020 में लगने वाला यह सूर्य ग्रहण आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। अगली राशि है मकर राशि। जी हाँ दोस्तों, मकर राशि वाले जातकों के लिए यह सूर्य ग्रहण काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। धन दौलत में वृद्धि होगी, आपके धन के आय बढ़ेंगे। आप बिना किसी यानी जॉब के भी धन कमा सकते हैं। लोगों के बीच आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी। निवेश सोच समझ कर करें। मकर राशि वाले जातकों, आप नए नए स्रोत आएंगे। धन संबंधी इकट्ठा करने में आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। आपके कई स्रोत धन के बनेंगे। जो परिवार यानी कि पारिवारिक मुद्दा था अब वो खत्म होता नजर आएगा। पैतृक संपत्ति की प्राप्ति हो सकती है और अपने बिजनेस को आगे बढ़ा सकते हैं। तो मित्रों का आपको सहायता भी मिल सकती है। किसी पुराने विवाद से घिरे हुए थे उससे भी आपको छुटकारा मिलने के यानी कि योग बन रहे हैं। इस सूर्य ग्रहण में मकर राशि वालों आपके लिए काफ़ी शुभ कहा जा सकता है और इसमें दाम्पत्य जीवन में थोड़ा सा असर पड़ सकता है। आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। जो कि देखिए, छह ग्रह वक्री होने का सही समय आपके सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी। इसमें छह ग्रह वक्री भी हैं दोस्तों, तो इसलिए आपके सुख सुविधाओं में वृद्धि होती नजर आ रही है। मित्रों, अगर आपको राशिफल जानना है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि हम आपके अगले वीडियो में आपके राशियों के बारे में बता सकें। तो दोस्तों, जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।